आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि Strings क्या होती हैं, Strings को आप लोग क्यों इस्तेमाल करना चाहेंगे और JavaScript के अंदर Strings को मैनिपुलेट करने के कौन-कौन से तरीके होते हैं, Strings को लिखने के कौन से तरीके होते हैं, double quote, single quote, template literal का एक सिंटैक्स आप लोगों को बताऊंगा जिसको सुनकर आपको मजा आ जाएगा। और मेरे हिसाब से JavaScript के अंदर टेम्पलेट लिटरल का सिंटैक्स बहुत बड़ी प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। हम लोग इन सारी की सारी चीज़ों को देखेंगे, स्ट्रिंग के इंट्रोडक्शन से लेकर स्ट्रिंग को कैसे बनाते हैं, इस्तेमाल करते हैं, मैनिपुलेट करते हैं, ये सब देखा जाएगा इस चैप्टर के अंदर। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में and let's get started. Welcome back guys, क्योंकि सास भी कभी बहू थी का ये हमारा बारहवां सॉरी तेरहवां एपिसोड है और क्योंकि सास भी कभी बहू थी की आप लोग Playlist ज़रूर एक्सेस करें और अपने गांव की ज़मीन मेरे नाम करें, अपने सारे बैंक के पैसे मेरे अकाउंट में डाल दें। अब चैप्टर नंबर फोर में हम लोग देखने वाले हैं Strings, ठीक है। तो यहाँ पर मैं करूँगा क्या कि खोलूँगा एक नई टैब, ठीक है, चैप्टर फोर Strings, और ये जो मैंने नोट्स आप लोगों को लिखे हुए हैं वो मैं आप लोगों को बहुत अच्छी तरह समझाऊंगा। एक रैपल बनाऊंगा और उतनी ही देर में जब जैसे जैसे मैं रैपल बना रहा हूँ टाइम देखना आप लोग, मल्टीटास्किंग देखना मेरी कितनी खतरनाक है। Strings क्या होती हैं? स्ट्रिंग होती है कलेक्शन ऑफ कैरेक्टर्स, ठीक है। कभी भी आप लोगों को एक नाम लिखना है, ठीक है, या फिर मान लो आप लोगों को एक सेंटेंस लिखना है, ठीक है, तो आप करोगे क्या कि एक स्ट्रिंग बनाओगे और उसके अंदर अपने कैरेक्टर्स डाल दोगे और कलेक्शन ऑफ कैरेक्टर्स को ही JavaScript में स्ट्रिंग कहते हैं। जैसे मान लो मैं यहाँ पर लिखता हूँ let name is equal to Harry. अब मैंने आप लोग को स्ट्रिंग के बारे में बताया था, मैंने आप लोग को बताया था कंसोल डॉट लॉग नेम इस तरह से हम लिखेंगे और uh, कुछ इस तरह से क्या होगा कि हैरी प्रिंट हो जाएगा। बहुत ही सिंपल सी चीज़ थी ये। तो स्ट्रिंग बेसिकली टेक्स्ट को मैनिपुलेट करने के लिए और टेक्स्ट को सेव करने के लिए JavaScript में बनाई जाती हैं। Strings को दो प्रकार से बनाया जा सकता है। एक तरीका होता है सिंगल कोट वाला, एक होता है डबल कोट वाला, तीसरा भी एक तरीका होता है जिसके बारे में बात करेंगे। लेकिन मैं आप लोगों को अभी बताता हूँ कि let name is equal to double quote Harry डाल दिया, एक स्ट्रिंग ये बनाता है। ये बात आप सबके समझ में अब तक आ जानी चाहिए। अब यहाँ पर देखो नेम डॉट लेंथ मैंने लिखा तो क्या होगा कि स्ट्रिंग की लेंथ आ जाएगी। तो यहाँ पर आप लोग देखो, मैं अगर यहाँ पर नेम डॉट लेंथ करूँ इंस्टेड ऑफ नेम तो क्या होगा, तो यहाँ पर इसकी लेंथ आ जाएगी। कितनी है इसकी लेंथ और कितनी आ जाएगी, हैरी की लेंथ पाँच है तो पाँच आ, ठीक है। तो एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, पाँच कैरेक्टर्स थे तो पाँच ही आएगी, ठीक है। गिन लेना, गिनती आपको आती होगी, ठीक है। अगर नहीं आती तो अपनी नर्सरी के टीचर से मिले, उससे बात करें, दोबारा आपको सिखाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
भाई ने बोला करने का तो करने का।
यहाँ पर देखो Strings can also be created using single quotes. अब डबल कोट से हमने देखा कि स्ट्रिंग को किस तरह से बनाया जाता है।
सिंगल कोट से भी बना सकते हो। अरे वाह, अब तो हम क्या कहते हैं, सिंगल कोट से भी बना सकते हैं, डबल कोट से भी बना सकते हैं। तो यार ये तो बड़ी अच्छी बात है। इसका मतलब तो ये हुआ कि लेट मैं यहाँ पर friend is equal to Prakash लिख सकता हूँ इस तरह से, और उसको सिंगल कोट में भी डाल सकता हूँ, ठीक है। देखो डबल कोट से बनी हुई स्ट्रिंग, बहुत ध्यान से सुनना इस बात को, डबल कोट से बनी हुई स्ट्रिंग को डबल कोट से बंद करोगे आप लोग, ठीक है, और सिंगल कोट से बनी हुई स्ट्रिंग को सिंगल कोट से बंद करोगे, ठीक है। यहाँ पर देखो पाँच प्रिंट होगा पहले, फिर प्रकाश प्रिंट होगा। लेकिन आप लोग ये वाला सर्कस नहीं कर सकते। कौन सा वाला सर्कस? ये वाला circus, let my friend is equal to, आपने यहाँ पर डाल दिया डबल कोट और उसके बाद आपने लिख दिया शुभ और फिर आपने लगा दिया सिंगल कोट। ये वाला सर्कस नहीं चलेगा यहाँ पर, ठीक है। अगर आपने सर्कस करने की कोशिश भी करी ना तो आपको दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। ये सर्कस नहीं करना है, ठीक है। अब देखो JavaScript कभी-कभी क्या करती है, अब देखो यहाँ पर अगर आप कंसोल डॉट लॉग लिखोगे और my friend करोगे तो आपको वियर्ड चीज़ें देखने को देखो मिल जाएंगी, ठीक है। हो सकता है आपकी स्ट्रिंग प्रिंट भी हो जाए, ठीक है, बट हमें कोई भी ऐसा काम नहीं करना है जिससे कि हमें दिक्कत हो। देखो यहाँ पे एरर आ गया, इतना आसान भी नहीं है, बट अगर मैंने आपको बताया था JavaScript बहुत फॉरगिविंग होती है, ठीक है। तो अगर चल जाती है तो ये मत कहना यार देखो ये तो चल गई इस वाले ब्राउज़र में, मतलब ऐसा नहीं है आप मेरे पास आ रहे हो और आप कह रहे हो कि यार मेरा नोकिया का एक पुराना फ़ोन था मेरे पास, उसमें मैंने अपनी वेबसाइट खोली तो यार वो तो चल गई, या फिर आप मुझसे कहते हो जियो के ब्राउज़र में चल गई, नहीं है ये सब नहीं चलेगा, आपको बिल्कुल भी ये वाला सर्कस नहीं करना है, डोंट डू दिस, ठीक है। यहाँ पर मैं इसको पूरी लाइन को कमेंट आउट कर रहा हूँ, ठीक है। तो हमें ये नहीं करना है, ठीक है। मैं इसको जो है यहाँ पर इस तरह से कमेंट आउट कर दूंगा। तो strings are used to store and manipulate text. Strings can be created using the following syntax. Name is equal to double quote के अंदर डाल दो या फिर सिंगल कोट के अंदर डाल दो। अब मैं आप लोगों को एक चीज़ बताता हूँ, स्ट्रिंग को आप लोग एक्सेस कर सकते हो कुछ इस तरह से। जैसे मान लो मैं यहाँ पर लिखता हूँ, मैं इसको कमेंट आउट करता हूँ ताकि कोड आपके पास रहे, और यहाँ पर इसको रेप्लिकेट करता हूँ ऑल्ट शिफ्ट और बॉटम, ठीक है। वी एस कोड का शॉर्टकट है यार, ठीक है, मैंने नहीं बनाया, वी एस कोड का शॉर्टकट है। अगर मैं नेम जीरो यहाँ पर करता हूँ तो इसका पहला कैरेक्टर यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। अगर मैं नेम वन करता हूँ तो दूसरा कैरेक्टर आ जाएगा, अगर मैं नेम टू करता हूँ तो तीसरा कैरेक्टर आ जाएगा, अगर मैं नेम थ्री करता हूँ तो चौथा कैरेक्टर आ जाएगा। लेकिन ये गिनती जीरो से क्यों स्टार्ट हो रही है? अब देखो यार, जिसने भी प्रोग्रामिंग बनाई उसने डिसाइड किया कि गिनती जीरो से स्टार्ट होगी, ठीक है। अगर आप कोई चीज़ बना रहे हो और आप कहते हो गिनती जो है वो दस से स्टार्ट होगी, ठीक है, तो दस से स्टार्ट होगी क्योंकि आपकी सरकार है वहाँ पर, ठीक है। अब जिसकी सरकार थी उसने ज़ीरो से स्टार्ट करी, ठीक है, अब आप कुछ कर नहीं सकते उसका, तो ज़ीरो से स्टार्ट होगी। और क्यों होता है उस पर मैंने एक शॉर्ट्स बनाया हुआ है तो वो देख लेना, ठीक है, अगर टेक्निकल डिटेल्स चाहिए आपको। लेकिन अभी के लिए यार अगर आप एक बिगिनर हो तो इस बात को समझो कि जो स्ट्रिंग है वो उसमें गिनती जो होती है, जो इंडेक्स होती है स्ट्रिंग की, वो ज़ीरो से स्टार्ट होती है। तो यहाँ पर अगर मैं नेम ज़ीरो करूँगा तो एच आएगा, नेम वन करूँगा तो ए आएगा, फिर ये नेम टू है, फिर ये नेम थ्री है, फिर ये नेम फोर है, ठीक है। अगर स्ट्रिंग की लेंथ पाँच है तो ज़ीरो से लेकर चार तक जाएगी, अगर ज़ीरो से गिनती स्टार्ट करोगे चार तक पाँच आएगी, ज़ीरो वन टू थ्री फोर, ठीक है।
समझ गए ना यार, गिनती सबको आती है, मुझे पता है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर आपको जिस तरह से काम करोगे तो यहाँ पर पहले एच प्रिंट हुआ, उसके बाद क्या प्रिंट होगा, ये प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। तो ये बात आप लोग को पता होनी चाहिए। Strings can also be created using single quotes, तो हमने देख लिया। अब जो चीज़ मैं आप लोगों को बताऊंगा वो बड़ी खतरनाक है और मज़ेदार है और आपको भी मज़ा आएगा इसको देखकर। और ये मॉडर्न JavaScript का पार्ट है। मॉडर्न JavaScript यहाँ से आप समझ लो कि हम स्टार्ट कर रहे हैं एक तरह से। तो मॉडर्न JavaScript के बारे में आप लोग को मैं बता रहा हूँ। यहाँ पर टेम्पलेट लिटरल्स क्या होते हैं, देखो यार, अब टेम्पलेट लिटरल्स क्या कहते हैं, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ टेम्पलेट लिटरल्स। मान लो कि एक, एक, एक लड़का है, ठीक है, मान लो मैं उसको लिख देता हूँ बॉय वन, ठीक है, उसका नाम है प्रमोद, ठीक है, और एक है बॉय टू, ठीक है, उसका नाम क्या है, निखिल। अब मैं चाह, अब मैं ये लिखना चाहता हूँ कि Nikhil is a friend of Pramod, ठीक है, मैं ये प्रिंट करना चाहता हूँ कि Nikhil is a friend of Pramod, ठीक है, ये मैं लिखना चाहता हूँ, सिंपल सी चीज़ है। तो और मैं इन वेरिएबल्स का यूज़ करके लिखना चाहता हूँ, कुछ ऐसा करके लिखना चाहता हूँ कि अगर मैं बॉय वन में हैरी भी डाल दूँ तो Nikhil is a friend of Harry promote print हो जाए, ठीक है। अब यहाँ पर देखो प्रमोट नहीं प्रिंट हो जाए। अब यहाँ पर देखो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर टेम्पलेट लिटरल का इस्तेमाल कर सकता हूँ। मैं यहाँ पर लिख दूंगा let sentence is equal to, एक वेरिएबल बना लिया मैंने, सेंटेंस इज इक्वल टू, मैं बैकटिक का इस्तेमाल करूँगा। अब ये बैकटिक कहाँ पर होता है आपके कीबोर्ड में, आप कहोगे यार ये बैकटिक क्या है। बैकटिक अगर आप लोग को नहीं पता क्या होता है तो आपके कीबोर्ड में यहाँ पर होता है, देख रहे हैं दोस्तों, यहाँ पर ये वाला बैकटिक होता है, बिना शिफ्ट के दबाइए अपने कीबोर्ड में, ठीक है, और ये यहाँ पर होता है। अब हम क्या करेंगे कि सेंटेंस इज इक्वल टू, ये मैंने बैकटिक लगाया, बैकटिक लगाने के बाद मैं लिखूंगा boy one is a friend of boy two, ठीक है। अगर मान लो JavaScript बनाने वाले ने ऐसा कुछ कर दिया होता कि बॉय वन वेरिएबल यहाँ पर आ जाता और बॉय टू वेरिएबल यहाँ पर आ जाता, तो कितना अच्छा होता, हम डायरेक्टली प्रिंट कर देते Pramod is a friend of Nikhil, या फिर Nikhil is a friend of Pramod है तो बॉय टू यहाँ पर आएगा, बॉय वन यहाँ पर आएगा। लेकिन अगर मैं अभी इसको प्रिंट करूँ, ठीक है, अगर मैं इसको प्रिंट करूँ अभी यहाँ पर तो क्या होगा, तो यहाँ पर आप लोगों को ये string as it is print होकर मिल जाएगी। लेकिन ये एक अच्छी खबर है कि बैकटिक से आप स्ट्रिंग बना सकते हो। बैकटिक से स्ट्रिंग बनाने का फ़ायदा ये होता है कि डबल कोट भी आप यूज़ कर सकते हो, सिंगल कोट भी आप यूज़ कर सकते हो, तो बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है। तो boy two is a friend of boy one कुछ इस तरह से लिख कर आ गया। अगर मैं इसको कुछ इस तरह से ऐसे टाइप कर दूंगा, sorry dollar not S dollar, और यहाँ पर भी मैं क्या करूँगा, इस तरह से डॉलर लिख दूंगा, यानी कि ये स्ट्रिंग लिख दूंगा। तो आप देखो कि प्यारी समझ गई कि Nikhil is a friend of Pramod, यानी कि बॉय टू की जगह निखिल लिखना है और बॉय वन की जगह प्रमोद लिखना है।
आ, प्यारी समझ गई।
तो यार इस तरह से हमारी टेम्पलेट लिटरल्स काम करती है। और मैंने यहाँ पर ये लिखा है कि template literals use backticks instead of quotes to define a string, ठीक है। तो इस तरह से अगर मैं बैकटिक्स का इस्तेमाल करूँगा तो क्या होगा कि आप वेरिएबल्स को इंसर्ट कर सकते हो अंदर, डबल कोट भी डाल सकते हो, सिंगल कोट भी डाल सकते हो। तो बहुत ही प्रिफर्ड वे है ये Strings को इस्तेमाल करने का JavaScript में। बैकटिक्स आप इसके अंदर सिंगल कोट पकड़ा दो, इसको आप डबल कोट पकड़ा दो, कभी बुरा नहीं मानेगा ये, ये आपकी स्ट्रिंग को प्रिंट कर देगा। We can even insert variables directly in template literal, this is called string interpolation. कभी इंटरव्यू में पूछ लिया जाए कि भाई स्ट्रिंग इंटरपोलेशन क्या होता है बता दो, तो आपको सब पता है, कॉन्सेप्ट सीख के बैठे हो आपका स्ट्रिंग इंटरपोलेशन क्या, नहीं, स्ट्रिंग इंटरपोलेशन यही होता है, बहुत ही सिंपल सी चीज़। अब देखो मैंने यहाँ पर बता रखा है name is a variable and this prints this is a Harry, ठीक है, तो सिंपल सी चीज़ है। अब एस्केप सीक्वेंस कैरेक्टर्स के बारे में आप लोग को बताऊंगा, uh, और फिर हम इस वीडियो को रैप करेंगे। अब देखो क्या होता है कि मान लो कि आपके कोई पीछे ही पड़ गए, ठीक है, पीछे पड़ जाए, पीछे पड़ जाएगा मतलब बताता हूँ ना, ना वो वाला पीछे नहीं पड़ जाए, मैं बताता हूँ उनको क्या कह रहा हूँ मैं। पहले मैं टाइप कर लूँ एस्केप सीक्वेंस कैरेक्टर्स। तो हम क्या बात कर रहे थे, पीछे पड़ने की बात कर रहे थे हम। कोई आपके पीछे पड़ जाए, कोई आपसे कहे कि भाई मुझे सिंगल कोट की स्ट्रिंग के अंदर ही सिंगल कोट लिखना है, आप बताओ, ठीक है, तो आप लिखोगे let fruit is equal to, ठीक है, मान लो आपने डबल कोट सिंगल कोट के अंदर लिख दिया बनाना, ठीक है। अब कोई कहता है कि यार मुझे ये लिखना है इस तरह से सिंगल कोट, लेकिन यार आप सिंगल कोट की स्ट्रिंग के अंदर सिंगल कोट तो डाल नहीं सकते, क्योंकि यार क्या होता है ना, कंफ्यूज हो जाती है JavaScript, बोलेगी यहाँ पर स्ट्रिंग आपकी ख़त्म हो रही है या फिर यहाँ पर हो रही है। तो इसको डालने के लिए आप एस्केप सीक्वेंस कैरेक्टर का इस्तेमाल कर सकते हो। आप बैक स्लैश सिंगल कोट लगाओगे तो ये यहाँ पर सिर्फ सिंगल कोट की तरह इसको रखेगा, ठीक है। अब मैं इसका मतलब आप लोग को बताता हूँ। अगर मैं फ्रूट यहाँ पर प्रिंट करता हूँ और इसको रन करता हूँ तो आप लोग देखो यहाँ पर कि फ्रूट जो भी है वो यहाँ पर प्रिंट हो जाएगा बनाना, और यहाँ पर सिंगल कोट भी मेरा प्रिंट हो गया, ठीक है। देखो बैक स्लैश प्रिंट नहीं हुआ, सिर्फ सिंगल कोट प्रिंट हुआ। इसका रीज़न ये है कि ये एक एस्केप सीक्वेंस कैरेक्टर है। एस्केप सीक्वेंस कैरेक्टर कुछ स्पेशल कैरेक्टर्स होते हैं हमारे पास, जो कि होते तो दो कैरेक्टर हैं, बैक स्लैश के बाद एक कैरेक्टर होता है, लेकिन वो एक कैरेक्टर के तौर पर ट्रीट किए जाते हैं। तो अगर आप इसकी फ्रूट डॉट लेंथ भी अगर यहाँ पर प्रिंट करोगे ना तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ की जगह सात आएगी, क्योंकि बैक स्लैश सिंगल कोट एक कैरेक्टर है और वो एक एस्केप सीक्वेंस कैरेक्टर है, ठीक है। तो ये चीज़ है। अब बैक स्लैश एन होता है हमारे पास एक escape sequence character, back slash R होता है कैरेज रिटर्न, तो उनको आप लोग ट्राई करना और देखना क्या होता है। बैक स्लैश एन से एक न्यू लाइन आ जाती है, जैसे मैं अगर यहाँ पर एक बैक स्लैश एन लगा दूँ तो एक न्यू लाइन आ जाएगी बना के बाद, और उसके बाद एन ए नीचे प्रिंट होगा। तो ये सब चीज़ें जो है आप लोग खुद करके देखना। यहाँ पर मैंने लिखा है if you try to print the following string JavaScript will misunderstand it. आप एडम डी एंजेलो इस तरह से लिखोगे और सिंगल कोट है ही तीनों, तो JavaScript मिसअंडरस्टैंड करेगी इस स्ट्रिंग को। तो आप सिंगल कोट का इस्तेमाल कर सकते हो यूजिंग एस्केप सीक्वेंसेस। आप एक एस्केप सीक्वेंस सिंगल कैरेक्टर लगा सकते हो और उसके बाद इसको इस तरह से प्रिंट कर सकते हो। सिमिलरली हमारे पास से एक डबल कोट का एस्केप सीक्वेंस भी होता है, और डबल कोट के अंदर आप अगर डबल कोट इस तरह से डालोगे तो क्या होगा, वो प्रिंट हो जाएगा। जैसे कि मान लो अगर यहाँ पर मैं सेम चीज़ करता हूँ, मैं इसको रेप्लिकेट करता हूँ और इसको कमेंट आउट करता हूँ बिकॉज मैं चाहता हूँ कि कोड आपके पास रहे, ठीक है। अगर ये सिंगल कोट्स को मैं डबल कोट बना देता हूँ, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट रुकिए, एक मिनट बहुत होता है, शायद तीन चार सेकंड ही रुका है मैंने आपको। और मैं इस तरह के पार्ट्स को ट्रिम भी नहीं कर सकता क्योंकि मैं चाहता हूँ आप देखो मैं क्या कर रहा हूँ। देखो बनाना का डबल कोट यहाँ पर आ गया, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग जो है वो कर सकते हो, ठीक है। आई होप कि यार सबको समझ में आ रहा है कि मैंने यहाँ पर क्या किया, क्या बताया। आप कुछ और एस्केप सीक्वेंस कैरेक्टर्स हैं जो कि मैंने यहाँ पर प्रिंट कर दिए हैं, ठीक है, लिख दिए हैं मतलब हैंड रिटन, ठीक है। तो आप इनको चला के देख लेना और देखना कि इनसे क्या होता है क्या नहीं होता है, ठीक है। तब तक के लिए जो है आप Playlist को एक्सेस करो, यहाँ क्लिक करके बुकमार्क करो, यहाँ क्लिक करके सेव करो। और सब लोग यार देखो एक कमेंट मारो नीचे और मुझे बताओ ऑनेस्टली JavaScript का ये कोर्स कैसा लग रहा है, ठीक है। और फुल सीरियस मोड में लिखना कि भाई JavaScript का ये कोर्स अभी तक कैसा चल रहा है, क्या इसमें इंप्रूवमेंट्स की जा सकते हैं आने वाले वीडियोज़ में। तो आप लोग जो है अपना फीडबैक मुझे नीचे कॉमेंट्स में देना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.